हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। चलिए बात कर लेते हैं आज की HDFC bank यहाँ से क्या कर सकता है। तो देखो HDFC bank काफ़ी टाइम से निगेटिव जोन में रहा। यहाँ पे देख सकते हैं ये जोन जो है काफ़ी टाइम से निगेटिव जोन में रहा। उसके बाद जब यहाँ से ब्रेकआउट तो अच्छा खासा यहाँ ब्रेकआउट किया, थोड़ा सा पुल बैक लिया, फिर और ऊपर गया, तो यहाँ तक तो गया है 1800 के लेवल के लगभग। उसके बाद ये अच्छा खासा पुल बैक आया, ठीक है। उसके बाद ये क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। तो ये बहुत खास बात होती है, बहुत अच्छी चीज होती है किसी भी शेयर के बारे में कि अगर वो शेयर कंसोलिडेट कर रहा है तो वो फिर वहां पे, क्योंकि कंसोलिडेशन का मतलब ये होता है कि वहां पे बायर ऐड हो रहे हैं, और जब बायर ऐड होते हैं फिर जब थोड़ा सा और बायर बढ़ते हैं, सेलर वीक होते हैं, फिर वहां से ऊपर की तरफ पुल बैक लेता है, यानी ऊपर की तरफ जाता है स्टॉक, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, ट्राई कर रहा है ऊपर जाने का, लेकिन नहीं, देखो ये ऊपर जाने ये ट्राई किया, ये ट्राई किया, फिर यहाँ से थोड़ा ट्राई किया तो नहीं जा पा रहा है क्योंकि अभी सपोर्ट नहीं मिल रहा है। ये एरिया अगर देखेंगे ये लगभग ये थोड़ा सा रेजिस्टेंस एरिया है, तो एक सेकेंड, ये जो एरिया है ये एरिया इसका रेजिस्टेंस एरिया है यहाँ पे लगभग इसके बराबर की बात करें अगर, ठीक है, तो इस एरिया पे 1650 एरिया पे रेजिस्टेंस फील कर रहा है। अभी ये क्या कर सकता है, तो देखो मुझे ऐसा लगता है कि ये थोड़ा सा टाइम लेगा, थोड़ा ये इस तरीके से कंसोलिडेट करेगा, उसके बाद ये थोड़ा सा इस पे आएगा, अगर इस पे हिट करके पुल बैक लेके फिर ऊपर, तो मैं बता दूं कैसे, ये थोड़ा सा कंसोलिडेट होगा, ठीक है, उसके बाद ऊपर ट्राई करेगा, इस लेवल को हिट करेगा, थोड़ा सा पुल बैक ले सकता है, उसके बाद ये निकलने के चांसेस हैं। तो अभी इसमें हो सकता है टाइम लगे HDFC को ऊपर निकलने में, ठीक है। और सपोर्ट की बात करें तो मेरे हिसाब से ये जो सपोर्ट है ये लेवल को ये ब्रेक नहीं करना चाहिए, क्योंकि काफी टाइम बाद इसको ऊपर की तरफ तोड़ दिया है और यहाँ पे बायर आ रहे हैं धीरे धीरे। देखो इतने सारे ट्रेडिंग सेशन ये एक ट्रेंड जोन में फंसा हुआ तो यहाँ पे बायर आ रहे हैं। तो आने वाले समय में HDFC ऊपर की तरफ जाएगा, डाउन साइड तो नहीं दिख रही है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।